Good morning everyone, my name is Rohit Kumar, welcome to Tarun IAS. आज 1 दिसंबर 2022 है और आज के एडिटोरियल्स को हम लोग यहाँ पर देखेंगे और समझेंगे कि कितना हमारे एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है और हमारे जीवन के लिए। आप सभी को पता होगा। तो आज का जो सबसे प्रमुख एडिटोरियल्स है जो आपको एक हमारी सीनियर प्रोफेसर्स आप देख सकती हैं, आप लोग देख सकते हैं कि श्री माओ नायर एक सीनियर प्रोफेसर्स हैं department of food and nutrition, Maharaja Sayajirao university Vadodara Gujarat की। इन्होंने भारत में जो भारत की जो दशा है न्यूट्रिशंस को लेकर और मैल न्यूट्रिशंस को लेकर, उस पर उन्होंने एक बेहतर बहुत ही सुंदर आर्टिकल्स उन्होंने लिखा है। और आर्टिकल्स के माध्यम से भारत के अंदर की जो स्थिति है, भारत की हंगर, चाहे world hunger, global hunger report हो, चाहे वो हर तरीके की चीजों को इसमें व्याख्या किया है उन्होंने। तो हम लोग बहुत ही डिटेल के साथ पूरी एडिटोरियल्स के एक एक लाइन को बेहतर तरीके से समझने की कोशिश करेंगे ताकि आपकी UPSC के एग्जाम मेंस और प्रीलिम्स में आपको बेहतर लिखने में मदद मिले। साथ साथ में इन सभी चीजों के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। आज का एडिटोरियल का जो इंपॉर्टेंट है कि an Indian recipe to quell micro micronutrient and malnutritions. ये जो संपादिका महोदया हैं, आप कह सकते हैं ये जो प्रोफेसर है जिन्होंने लिखा है, फूड एंड न्यूट्रिशंस डिपार्टमेंट की है, और पूरी भारत के अंदर में उन्होंने कहा है कि एक बार भारत की जो परिदृश्य है उस परिदृश्य को, उस सिनेरियो को हमें देखने की आवश्यकता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के एडिटोरियल के साथ। उन्होंने क्या कहा है, सबसे पहले शुरू करते हैं उनके वक्तव्य के साथ। कहा है कि उन्होंने कहा कि when it comes to nutritions और more especially micronutrients malnutritions, there is an urgent need to address. कहा है कि जब हम आ, इस बात पर, सबसे बड़ी बात है कि जब भी हम न्यूट्रिशंस के बारे में सोचते हैं तो भारत की स्थिति को एक बार देखने की आवश्यकता है कि भारत में मैल न्यूट्रिशंस को लेकर क्या सरकार सजग है या नहीं है, या फिर आप कह सकते हैं कि भारत में न्यूट्रिशन से संबंधित जो समस्याएं हैं उसकी समाधान कैसे हो सकता है, या भारत सरकार ने किस प्रकार की स्टेप लिए, किस प्रकार की स्कीम्स चलाए हैं, इन सभी चीज पर बात करने की आवश्यकता है। तो उन्होंने कहा है इस चीजों के कि भारत की जो जनसंख्या का ज्यादातर हिस्सा जो है मेल न्यूट्रिशन का शिकार है। उनके, उनको सही प्रकार से अगर इसको सही में कहा जाए, उसको भोजन भी प्रॉपर तरीके से नहीं मिल पा रहा है। तो कहा कि भाई भोजन भी प्रॉपर तरीके से न्यूट्रिशंस नहीं मिल रहा है, कैसे नहीं मिल रहा है भाई? तो रिपोर्ट के बारे में उन्होंने बात की है। कहा है उन्होंने कि नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 5 ने रिपोर्ट जारी किया। नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 5 ने अपने डेटा के माध्यम से उन्होंने कहा कि प्रत्येक दो महिलाएं, भारतीय महिलाएं, every second Indian, uh, uh, womens is infected with anaemia, anaemia से प्रभावित हैं। प्रत्येक दो महिला भारत के अंदर में प्रत्येक दूसरा महिला, every second Indian womens is, आप देख सकते हैं अनेमिक। एवरी थर्ड चाइल्ड स्टंटेड है और मेल न्यूट्रिशन है, और एवरी फिफ्थ चाइल्ड वेस्टेड। कहते हो कि भाई देश में जो बच्चे हैं कुपोषण के शिकार हैं, महिलाओं एनीमिया की शिकार हो रही हैं, आयरन की कमी है शरीर में, तो ऐसी इस देश की इतनी बड़ी जनसंख्या में अगर इस प्रकार की स्थिति है, उसका जिम्मेवार कौन है? क्या सरकार जो है उस प्रकार के प्लान स्कीम्स तो ला रही है, परंतु क्या वो स्कीम्स हमारे <clears throat> भारत देश के पटल पर लागू हो पा रहे? हमारा जो हंगर रिपोर्ट है, हंगर रिपोर्ट आखिर इस तरीके से क्यों है, है ना? तो उन्होंने इन सभी चीजों को दर्शाया। ये नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे का रिपोर्ट है जिसमें ये बातें कही गई है भारत के अंदर में। अब क्या होता है स्टनिंग, क्या होता है? स्टनिंग का मतलब होता है कि स्टनिंग का मतलब होता है कि person too short for his age, मतलब एज के अकॉर्डिंग, उम्र के अकॉर्डिंग जो है वो काफी छोटा हो जाना, जिसको आप ड्वार्फ या बौना भी आप कह सकते हैं। वेस्टिंग का क्या मतलब है भाई? वेस्टिंग का मतलब होता है a person too thin for height, height के अकॉर्डिंग लंबा बहुत है और बहुत पतला है, थीन है। ऐसे बहुत सारे बच्चे आपको सोसाइटी समाज में दिख जाएंगे। उसी प्रकार से ओबेसिटी का मतलब जानते ही है कि a person who is overweighted. तो ये सारा जो रीजन है इसका कारण ये मेल न्यूट्रिशन के कारण ही है, है ना, ये मेल न्यूट्रिशन के कारण ही है। यहां तक कि ये भी बात कही गई है इन सभी चीजों के बारे में। अब चलिए एक एक करके हम रिपोर्ट के माध्यम से जानने की कोशिश करेंगे। तो उन्होंने सबसे पहले उन्होंने इस बात पर जोर दिया है कि उन्होंने डेटा बताया, बताया कि मेल न्यूट्रिशन की बात उन्होंने कहा कि अगर हम एफ ए ओ जिसे फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशंस कहते हैं या फूड सिक्योरिटी रिपोर्ट 2021 की बात करें तो इंडिया का जो रैंक है global hunger index 2021 की बात कर रहा हूं, तो ग्लोबल हंगर रिपोर्ट की अगर बात करें इंडेक्स की बात करें 2021 की, तो भारत का रैंक 101 है। पूरी दुनिया में 116 कंट्री का सर्वे होता है और उस 2000, उस 2021 की अगर पूरी 116 कंट्री का जब सर्वे हुआ, उस 116 कंट्री में भारत का रैंक 101 आता है। तो ये बताइए आप global hunger index का, और उसी के साथ कहा जाता है कि 15.3% जो है इसमें से अंडर नरिश्ड है पॉपुलेशन है। हाइट प्रोपोर्शनल की बात करें तो स्टंड है आपका चिल्ड्रन 30% एंड वेस्टेड चिल्ड्रन है आपका 17.3%। तो ये बताइए कि भारत का रैंक 101 बताया। आपको बता दें कि global hunger index जो होता है, यूरोपियंस एक एनजीओ है जिसको नाम है concern world wide and the wealth hunger life है, है ना। सो वेल्थ हंगर लाइफ नामक जो संस्था है, नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन, उसके द्वारा वर्ल्ड का hunger report, hunger index publish किया जाता है। तो आपके एग्जाम में ये प्रश्न पूछ सकता है, ये प्रश्न प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है कि, कि जो हमारा जो global hunger index 2021 या global hunger index किस संस्था के द्वारा प्रिपेयर किया जाता है, तो ये प्रिपेयर किया जाता है concern world wide and the wealth hunger life के द्वारा। भारत का रैंक कितना है? भारत का रैंक 101 है। आपको बता दें कि जो वही भारत का जो पड़ोसी मुल्क है, चाहे वो पाकिस्तान हो, श्रीलंका हो, या फिर नेपाल हो, या बांग्लादेश हो, उनका रैंक भारत से बेहतर है। आप यहां पर देख सकते हैं कि साउथ एशिया में भारत का रैंक 107 की बात कही गई है, है ना। अगर हम बात करें तो उससे पहले वन इस साल की रिपोर्ट की बात कर रहा हूं, तो श्रीलंका 64, 81 और ये है आपका, ये बात करें, ये पिछले साल का ये रिपोर्ट है, इसके बारे में हटा देते हैं। तो भारत का रैंक इसके अकॉर्डिंग, मैं 2021 के अकॉर्डिंग जो है हमारा रैंक 101 है, इस साल का रैंक जो है 107 है, है ना, 107 है इस साल का रैंक की अगर हम बात करें तो। तो ये अगर इसी चीज पर हम बात करें यहां पर, तो इससे प्रदर्शन की बात किया जाए, ये 2022 के रैंक है सर, याद रखिएगा, ये जो रैंक मैंने बताया है 2022 का रैंक है। तो इंडिया का 2022 में रैंक कितना है? 107। आप श्रीलंका का कितना है? 64 है, है ना। आप नेपाल का कितना है? 81 है। 99 का कितना है? पाकिस्तान का 99 है और बांग्लादेश का 84 है। श्रीलंका जो है आर्थिक मंदी से गुजर रहा था, है ना, BOP balance of payment crisis उस देश के अंदर में इस साल हुआ है 2022 के दौरान, इसके बावजूद भी उसका रैंक जो है 64 है, है ना। भारत का रैंक 107 है, और नहीं तो भारत पहले 2021 में 101 पर था और उससे स्लाइड करके 106 पर चला गया, 6 रैंक स्लिप हो गए हम लोग। तो ये बातें इसमें कही जाती है। तो इस पिक्चर में ये बात की जाती है। साथ में ग्लोबल न्यूट्रिशन रिपोर्ट 2021 ने भी इन सभी कारणों का बताया है कि स्टनिंग के कारण जो है चिल्ड्रन भारत के अंदर में ये, अ, काफी हायर है। एशिया के एवरेज से देखा जाए तो एवरेज एशिया के एवरेज से देखा जाए 21.8 से देखा जाए तो काफी ज्यादा है। मतलब हमें इस विचार करने की आवश्यकता है, सरकार को सोचने की आवश्यकता है। इसमें यह भी बताएगा कि इससे सरकार को क्या घाटा भी है। तो ये चीजें तो बात हो गई, आगे बढ़ते हैं हम लोग। साथ में उन्होंने कहा है कि इस समस्या का समाधान कैसे होगा, तो उन्होंने बात की है फोर्टिफाइड फूड के बारे में। अभी इसमें देखेंगे तो उन्होंने कहा कि 1920 के दौरान में जब 1920 हुआ करता था तो दुनिया की जितनी भी डेवलप्ड कंट्री हैं, जैसे अमेरिका हुआ, यूरोप हुआ, जापान हुआ, है ना, सो उन सभी देशों ने जो हाई इनकम वाली जो कंट्री थी वो सफलतापूर्वक अपने भोजन में आ, उन्होंने मैल न्यूट्रिशन की समस्या के समाधान के लिए उन्होंने फूड को फोर्टिफाई किया। फूड को क्या किया? फोर्टिफिकेशंस किया। अब कहेंगे कि मैल न्यूट्रिशन की समस्या हो रही है, कुपोषण के बच्चे शिकार हो रहे हैं, भोजन में अगर कुपोषण के शिकार हो रहे हैं इसका मतलब यह हुआ कि भोजन में न्यूट्रिशन की कमी है, भोजन में पोषक तत्व नहीं है, माइक्रो न्यूट्रिशंस की कमी है, मैक्रो की कमी है। तो उसका समाधान कैसे किया? तो भोजन को पोषक तत्व बनाया जाए, न्यूट्रिएंट बनाया जाए भोजन को। तो इसके लिए जितने भी डेवलप्ड कंट्री थे 1920 के अंदर में उन्होंने फूड फोर्टिफिकेशंस किया। अब आपके मन में सवाल उत्पन्न हो रहा होगा कि फूड फोर्टिफिकेशंस क्या है, फूड फोर्टिफिकेशंस क्या है, है ना, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो फूड फोर्टिफिकेशंस का मतलब होता है कि फूड फोर्टिफिकेशन का मतलब कि एक प्रोसेस है जिसमें आपके भोजन में किस प्रकार से न्यूट्रिशंस की मात्रा को, न्यूट्रिएंट्स को, पोषक तत्व को भोजन के अंदर में ऐड कर दिया जाए, है ना। जिस प्रो-, तो कहा जाता है कि भोजन में न्यूट्रिएंट, न्यूट्रिशंस या पोषक तत्व को ऐड करने का जो प्रोसेस है उसी को फोर्टिफिकेशंस कहा जाता है। ये UPSC के प्रीलिम्स में प्रश्न पूछा गया, आप जाके प्रीलिम्स पेपर को चेक करें तो फूड फोर्टिफिकेशन से रिलेटेड प्रश्न पूछे गए, वहां पर राइस फोर्टिफिकेशन की बात कही गई थी, है ना। तो ये बात तो कहा कि भाई ये डेवलप्ड कंट्री ने 1920 के ही दशक के दौरान में अपने फूड को फोर्टिफाई किया, है ना। लेकिन on the late low and middle income वाली जो कंट्री था जैसे कि भारत, हैव ए परस्यू आज भी फूड फोर्टिफिकेशंस करना अभी शुरू स्ट्रैटेजी और प्लान कर रहे हैं और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स और मेल न्यूट्रिशन की समस्या का समाधान करने की कोशिश कर रहे हैं वो लोग। सो फोर्टिफाइड फूड की बात करें, फोर्टिफाइड फूड क्या करता है भाई? तो ये न्यूट्रिशनल वैल्यू को इंप्रूव करता है, भोजन में जो पोषक तत्व की जो कमी होती है उसको फुलफिल करने का काम करता है, इसी को फोर्टिफाइड फूड भी कहा जाता है, याद रखिएगा इस चीजों को। तो भारत इस जर्नी में अभी चल रहा है, कंप्लीटली आपका डेवलप्ड कंट्री की तरह उन्होंने फूड को फोर्टिफाई नहीं किया, इसीलिए हमारे देश में मेल न्यूट्रिशन की समस्या बाकी के अन्य देशों से अधिक है। हम ग्लोबल हंगर रिपोर्ट में आप देख सकते हैं कि एशिया, अगर साउथ एशिया की बात करें तो हमसे पीछे में मात्र अफगानिस्तान है जिसका रैंक 109 है। हमारा रैंक जो है 2022 ग्लोबल हंगर रिपोर्ट के अकॉर्डिंग 107 है।
2021 के अकॉर्डिंग 101, 2021 में हमारी स्थिति सही था, है ना। ये बात यहां पर चीजों को की गई है, है ना, पास्ट फ्यू ईयर। तो उन्होंने कहा कि इनमें एक चीज और भी देखने की बात है। तो सिंपल सी फोर्टिफिकेशंस का मतलब हुआ कि process of adding nutrients in the food. वहीं पर साथ साथ में किस प्रकार के न्यूट्रिशंस भाई, जैसे कि राइस है, राइस और गेहूं है, तो राइस और गेहूं को जब फोर्टिफाई करते हैं तो उसमें आयरन की मात्रा को बढ़ा देते हैं, फॉलिक एसिड बढ़ा देते हैं, विटामिन बी वन टू बढ़ा देते हैं, सॉल्ट बढ़ा देते हैं, है ना, आयरन और आयोडीन बढ़ा देते हैं। हमारे भोजन के लिए यही सब तो micronutrients है ना, यही तो पोषक तत्व है जो हमारे शरीर में हमारे अंदर की जो, अ, बीमारियों से लड़ने की, की ताकत देती है, है ना। तो ये सभी को ये लोग इंक्रीज करता है फोर्टिफिकेशंस के माध्यम से, ठीक है। आयो, आयोडाइज जो salt has been used for the past few year, ये बातें इसमें कही गई है कि इन सभी समस्या का समाधान जो है फोर्टिफिकेशन से है। अब इन्होंने कहा कि अब आगे जो आगे का पॉइंट बढ़ता है वहां पर आप जब एडिटोरियल्स को पढ़ेंगे तो उसमें कहा कि the rice programme and anaemia, अब इस पर फोकस करने की बात किया। तो राइस प्रोग्राम, राइस फोर्टिफिकेशन, मैंने जैसा कि कहा कि प्रीलिम्स में प्रश्न भी पूछे गए, पायलट प्रोजेक्ट चलाया गया। पायलट प्रोजेक्ट में यह चलाया गया कि हम लोग क्या करेंगे कि इस समस्या के समाधान के लिए हम लोग फोर्टिफाइड राइस को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। जो micronutrients ऑलरेडी जो न्यूट्रिएंट्स वाले जो राइस होगा उसको हम लोग बांटेंगे, वो लोग को हम डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, ताकि जो है आप सबको पता होगा टारगेट पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन प्रोग्राम, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, टी बी डी पी बोलते हैं। आपने सुना हो एफसीआई के तहत लोग गरीबों को, बिलो पॉवर्टी लाइंस वाले को चावल गेहूं मिलता है, तो हम लोग वो चावल बांटेंगे जो फोर्टिफाइड होगा। तो पायलट प्रोजेक्ट चलाया गया और उस पायलट प्रोजेक्ट के तहत जो है कुछ सेलेक्टेड स्टेट में इसको प्रोग्राम को चलाया गया, खास करके महाराष्ट्र में। और महाराष्ट्र के ये गैडिचोरली डिस्ट्रिक्ट है आपका, है ना, उस डिस्ट्रिक्ट में चलाया गया एज ए पार्ट किसके, किस प्रोग्राम के तहत, टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन प्रोग्राम के तहत। आप जो है टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन प्रोग्राम के तहत चलाया गया है, है ना। आपको जो दुकान डीलरों के द्वारा जो है आप सभी को पता होगा एफसीआई की गोदामों से निकालकर बांटा जाता है बीपीएल वाले लोगों को। अब काफी मासेस को ये दिया गया। तो ये प्रोग्राम में एक चीज देखा गया, जब इस तरीके के टारगेटेड जिला, जिला डिस्ट्रिक्ट में जब किया गया तो इस प्रोग्राम से इस बात को देखा गया कि काफी सफलता मिलती है और preventing cases of anaemia, anaemia की जो केसेस थे उसमें काफी सुधार मिला। उन्होंने ये देखा कि पहले अंठावन पॉइंट नाइन प्रतिशत समस्या थी उस, आ, महाराष्ट्र के उस जिलों में, और वो समस्या घटकर कितना हो गया, 29.5%, है ना। और इसके साथ 2 सालों में ये समस्या का समाधान किया है। तो इस प्रकार से सेंट्रल गवर्नमेंट ने इस बात को डिक्लेयर किया कि अगर हम फोर्टिफाइड राइस को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, जो कि हमारे भोजन का एक मेजर स्टेपल है, आपका एक तरीके से मेजर स्टेपल है, डाइट भोजन है हमारा, इससे 65% जनसंख्या, आपको पता भारत देश की पच-, 65% जनसंख्या जो है चावल खाती है, और वो चावल जो है प्रमुख भोजन है हमारा, हमारे रोजमर्रा के जीवन के। तो उसमें से अगर हम राइस को, चावल को हम फोर्टिफाई कर दें, न्यूट्रिशंस बना दें, तो उ-, उसको इनडायरेक्टली शरीर के अंदर में वो न्यूट्रिशन जाएगा और हमारे शरीर में जो पोषक तत्व जब जाएगा तो बीमारियों से लड़ने की क्षमता बढ़ेगी और हम मैल न्यूट्रिशन की समस्या से बाहर निकल जाएंगे। तो उन्होंने क्या किया कि इस डिस्ट्रीब्यूशन सफलता मिली इसको, तो उन्होंने कहा कि हमारे देश के अंदर में जो सोशल सेफ्टी के प्रोग्राम है ऑलरेडी, जैसे पीडीएस है, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम हुआ आपका, ICDO integrated child development scheme हुआ, पीएम पोषाहान है, मिडविल है आपका, है ना, मिड डे मिल्स, मिल्स है आपका, इन सभी माध्यमों से हम फोर्टिफाइड चावल को हम डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं, बांट सकते हैं और इससे जो है मैल न्यूट्रिशन की समस्या पर निजात पा सकते हैं। तो ऐसी सरकार ने इस राइस प्रोग्राम के माध्यम से इसे पूरा करने की कोशिश की है, है ना। अब देखते हैं कितना हद तक ये हो सकता है। अब इन्होंने कहा कि ये तो बात एक्सपेरिमेंट वाली बात हुआ, एक्सपीरियंस देखा गया यहां पर। फिर उन्होंने कहा कि इस एक्सपीरियंस के माध्यम से डिफरेंट डिफरेंट स्टेट में ये फोर्टिफाइड राइस प्रोजेक्ट चलाया गया और उसके माध्यम से ये देख सकते हैं कि रिजल्ट ये मिलता है कि इस global programme that fortified food has a cost effective strategy, और ये जो फोर्टिफाइड फूड था ये कॉस्ट इफेक्टिव स्ट्रेटजी हो सकता है। साथ साथ में health benefit occurring from the food fortification have made to 80 countries to frame laws for the fortifications of cereals flour. 120 countries जो है विद द आयोडाइज्ड सॉल्ट, और आपका 13 कंट्री है बे मैंडेटेड टू राइस फोर्टिफिकेशन। ये ऑलरेडी इस फोर्टिफिकेशन के माध्यम से इतने देशों ने अपना प्रोग्राम बनाया है, है ना, हेल्थ, ताकि हेल्थ में सुधार हो, बेनिफिट मिलो। फूड फोर्टिफिकेशन है मेड 80 कंट्री, है ना, 80 देशों ने फूड फोर्टिफिकेशन पर कानून बनाया। उन्होंने सीरियल्स फ्लोर में या फिर आयोडाइ-, आयोडीन सॉल्ट के माध्यम से, और आप कह सकते हैं राइस फोर्टिफिकेशन के माध्यम से मैल न्यूट्रिशन की समस्या का समाधान कर सकता है। ठीक है, साथ साथ में इंकरेजमेंट है ना प्रोग्राम, ये सब देखे गए। और स्टडी में ये भी पाया गया कि भाई काफी 19.5% जो है रिडक्शन हुआ है। प्रिवेलेंस ऑफ द एनीमिया के समाधान महिलाओं के अंदर में 29.5% की कमी आई है चिल्ड्रन बच्चों के अंदर में। तो ये सभी चीज इस एक्सपेरिमेंट के माध्यम से देखा गया है ना। अब कहा जाता है कि इसी के साथ साथ और भी देखिए कि गुजरात में नून मील स्कीम, दोपहर के जो भोजन, जो आप मध्यान्ह भोजन कहते हैं, नून मील स्कीम्स गुजरात में चलाया गया, मध्यान्ह भोजन जिसको कहते हैं, है ना। तो गुजरात में यह देखा गया कि भाई 8 month long study on multiple micronutrients fortified rice to interventions for a school childrens 6 to 12 year in 2018 और 19 as a part of the mid day meals scheme के तहत। तो ये प्रोग्राम गुजरात के अंदर में चलाया गया और उसमें ये पाया गया कि हीमोग्लोबिन की जो कॉन्सेंट्रेशंस हैं, 10% एनीमिया की जो समस्या थी, आयरन की कमी से ही एनीमिया होती है, है ना, तो 10% जो है एनीमिया की समस्या का समाधान मिला। और मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग ये है कि हमारी जो कॉग्निटिव स्कोर भी काफी बेहतर हुआ ये इसमें चलाने से, ये काम करने। साथ में जो iron deficiency, iron deficiency anaemia होती है, मतलब आयरन की कमी से एनीमिया जो होता है, is a major public health concern because it is responsible for 3.6% of disability to adjust the life year, है ना। या आप कह सकते हैं कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने इन सभी चीजों पर बात किया है। तो कहने का मतलब है कि इस देश में फोर्टिफाइड फूड को लागू करना बहुत जरूरी है, तभी इस देश में एनीमिया हुआ या डिफरेंट डिफरेंट टाइप की उससे मैलन्यूट्रिशन, कुपोषण, इस तरीके की जो बीमारियां हैं इससे लड़ा जा सकता है। इन सभी चीजों पर चर्चा करते हुए कहा जा रहा है। नेक्स्ट पॉइंट में कहा कि अकॉर्डिंग टू नीति आयोग की बात करते हैं, according to NITI Aayog based on the WHO meta analysis on the impact of the rice fortification, a rice fortification budget of around 2800 crore per year can save 35% of total और 16.6 million day per year with no known tourist. तो नीति आयोग ने एक रिपोर्ट जारी की और डब्ल्यू एच ओ के मेटा एनालिसिस के आधार पर उन्होंने कहा कि अगर हम फोर्टिफाइड राइस का डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं तो उसका प्रभाव ये होता है कि राइस फोर्टिफिकेशन बजट जो अराउंड होगा 2800 करोड़ पर ईयर, जो 30% टोटल जो है या 16.6 मिलियन जो है डे पर विद द ये जो टॉक्सिसिटी की समस्या जो है, जहरीले की समस्या है, इसका समाधान कर सकती है। भारत के अंदर में जो डेली, अ, लॉस्ट कॉस्ट जो है आयरन डिफिशियंसी एनीमिया के कारण जो होता है, जिसके कारण से 30,000 ये अप्रोक्सीमेटली ये खर्चा आते हैं कॉस्ट ऑफ द, तो इन सभी समस्या का समाधान के लिए कहा जा रहा है कि एक ही चीज है कि भाई अगर आप चाहते हो कि देश के अंदर में अगर अपने पब्लिक को, अपनी जनता को, आप देश के पॉपुलेशन को स्वस्थ रखा जाए तो इस प्रकार से कदम उठाने की आवश्यकता है। ये बात इस संपादिका महोदय ने इस पर कहा है।
ठीक है, अब कहता है कि नीड टू प्रिकॉशंस की बात कहा, तो इन्होंने ये कहा कि चलो प्रोग्राम तो आप चला दोगे, सब कुछ ठीक है, लेकिन आपको एक प्रिकॉशंस की भी जरूरत है। Prevention is better than a cure ये भी कहा जाता है। प्रिकॉशन किस प्रकार की प्रिकॉशंस भाई, कि प्रोग्राम तो आपने लाया एक इफिशियंसी लाने के लिए, मेल न्यूट्रिशन की समस्या के समाधान के लिए, कुपोषण की समस्या के समाधान के लिए, लेकिन अगर यही अत्यधिक हो जाएगा तो इससे समस्या हो सकती है। तो उन्होंने कहा कि despite the programme proven efficiency, लेकिन उन्होंने ये भी कहा कि कुछ एक्टिविस्ट जो है एक्सप्रेस्ड इस बात से उन लोगों ने कंसर्न किया है कि झारखंड में खास, खास करके झारखंड के जो ट्राइबल पॉपुलेशंस हैं उन्होंने आयरन, शरीर में आयरन की मात्रा अत्यधिक होने के कारण जो है इनको यहां पर देख सकते हैं एनीमिया और थैलेसीमिया या सिकल्स की प्रॉब्लम हो रही। तो यहां पर कहता है कि overload from the fortified rice, fortified rice के ओवरलोड के कारण, एक्सेस आयरन के कारण has been dangerous for the Jharkhand tribal population suffering from the sickle cells anemia और थैलेसीमिया। अब, अब ये प्रश्न आपके यहां वीवीआई बन सकता है कि अगर एक्सेस मात्रा में शरीर में आयरन हो, है ना, तो आपको सिकल सेल एनीमिया और थैलेसीमिया की भी समस्या उत्पन्न हो सकती है, जैसा कि झारखंड में ये ट्राइबल्स में देखे गए हैं। आयरन का लेवल जो फोर्टिफाइड जो राइस होता है उसमें आयरन का लेवल बढ़ जाता है। अब यहां पर देखिए कि 28 एमजी से लेकर 42.5 एमजी तक ये बढ़ जाता है फोर्टिफाइड करने के बाद। फॉलिक एसिड का लेवल जो है 75 एमसीजी से लेकर 125 एमसीजी हो जाता है। Vitamin B one two level जो है 0.75 एमसीजी से लेकर 1.2 एमसीजी तक हुआ जाता है। इन्होंने एक स्टैंडर्ड बनाया है फसई के द्वारा, फूड सेफ्टी के द्वारा जो है ये बनाया गया है स्टैंडर्ड कि इतना होना चाहिए, है ना। लेकिन अगर एक्सेस होगा तो थैलेसीमिया या सेल एनीमिया जैसी स्थिति उत्पन्न हो सकती है। इसीलिए उन्होंने कहा कि प्रिकॉशंस की भी जरूरत है कि एक्सेस आयरन की मात्रा शरीर में नहीं होना चाहिए, फोर्टिफिकेशन एक लिमिट में होना चाहिए। साथ साथ में कंसीडर उन्होंने पर कैपिटा इंटेक पर भी बात उन्होंने किया है, है ना। तो ये चीजें वो ये बात इस पर कर रहे हैं। साथ साथ में उन्होंने इन सभी चीजों पर भी बात किया है कि भाई फूड फोर्टिफिकेशन अकॉर्डिंग टू एक stalwart of the nutrition is cost effective होना है, है ना। साथ साथ में ये इफिशियंसी को बेटर करता है, कॉस्ट इफेक्टिव है। Food fortification can help us to reducing the micronutrients deficiency and address overall health benefit, है ना। ये सारा चीज जो है इस फूड फोर्टिफिकेशन से हो सकता है। तो उन्होंने जो एडिटोरियल्स की जो संपादिका है वो इस बात पर जोड़ रही कि भारत सरकार को अगर ग्लोबल हंगर रिपोर्ट बेहतर करना है, अगर मेल न्यूट्रिशन की समस्या के समाधान करना है, तो बेहतर होगा कि फूड फोर्टिफिकेशंस पर सरकार को ध्यान देने की आवश्यकता है ताकि हमारा भारत जो है स्वस्थ बने और सबल बने। तो ये बात इस संपादिका महोदय ने कहा। इसमें जो बहुत सारे फैक्चुअल डेटा है, जैसे कि आपका ग्लोबल हेल्थ ग्लोबल हंगर रिपोर्ट हुआ, हेल्थ से संबंधित हुआ, ये आपके, आप कह सकते हैं प्रीलिम्स एग्जाम में आपका काम आ सकता है और आप मेंस के लिए बेहतर कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू वेरी मच। मिलते हैं आपको फिर से दूसरे वीडियो में, तब तक इस चैनल पर बने रहें। Thank you.